हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे। पीछे की वीडियो में हमने स्क्वायर यानी कि वर्ग के बारे में पढ़ा था और आज की वीडियो में हम Rectangle यानी कि आयत के बारे में पढ़ेंगे, उसके बेसिक कंसेप्ट के बारे में सीखेंगे और उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी करेंगे। तो जो भी नए बच्चे चैनल पर आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पीछे वाली सभी वीडियो जरूर देख लें। तो ए बी सी डी एक आयत है भाई, जिसमें ए सी और बी डी इसके diagonal है। जो लंबे वाली भुजा है उसको हम लंबाई बोलते हैं और एल से डिनोट करते हैं, ठीक है। वैसे आप किसी से भी डिनोट कर सकते हैं, ए बी सी डी जो भी। और जो इसकी दूसरी साइड है यानी कि उससे छोटी साइड है उसको हम ब्रेथ यानी कि चौड़ाई बोलते हैं, जिसे हम बी से डिनोट करते हैं। आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, यानी कि ये लेंथ भी एल होगी और ये वाली लेंथ जो होगी ये बी होगी, ठीक है। जो इसका Area होता है, अगर आयत का Area निकालना वो सभी को पता होगा, लंबाई गुणा में चौड़ाई, ठीक है, एल इंटू में बी, लेंथ इंटू में ब्रेथ। उसके बाद जो diagonal है, इसके दोनों diagonal की लेंथ बराबर होती है, वर्ग के दोनों diagonal की लेंथ भी बराबर होती है, यानी ए सी बराबर है बी डी के। और ये लेंथ आएगी कितनी भाई, तो ये लेंथ होगी एल स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर। इसके सभी कोण 90 डिग्री के होते हैं, वर्ग के भी सभी कोण 90 डिग्री के होते थे। वर्ग में क्या था कि वर्ग की सभी भुजाएं बराबर होती थी, इसकी आमने सामने की भुजाएं बराबर हैं, ठीक है। जो इसके diagonal है वो इसके एंगल को बाइसेक्ट नहीं करते। जैसे वर्ग में diagonal खींचते थे तो वो एंगल टोटल 90 का है तो 45 डिग्री इस साइड बचता था, 45 डिग्री इस साइड बचता था, लेकिन आयत में ऐसा नहीं है। हाँ, लेंथ में दोनों diagonal एक दूसरे के बराबर होते हैं और उनकी लंबाई कितनी आएगी, एल स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर का रूट, क्योंकि ये त्रिभुज ए बी सी एक त्रिभुज होगी, राइट एंगल ट्रायंगल है, ये लंब हो गया, ये आधार हो गया, ये कर्ण है। कर्ण क्या होता है, लंब का स्क्वायर प्लस में आधार का स्क्वायर, ठीक है। तो वहां से इसका क्या निकल आएगा, diagonal निकल आएगा। Area जो होता है वो होता है एल इंटू बेल यानी लंबाई गुणा में चौड़ाई। अगर perimeter यानी कि परिमाप पूछा जाए तो वो होता है टू इंटू में एल प्लस में बी। किसी भी प्रकार की आकृति है अगर उसका परिमाप पूछा जाए तो वो होता है उसकी सभी भुजाओं का जोड़। तो इसकी सारी भुजाएं जोड़ेंगे तो एल और एल दो एल हो गए, बी और बी दो बी हो गए, तो दो कॉमन ले लिया, दो इंटू में एल प्लस बी, ये इसका क्या हो जाएगा, परिमाप हो जाएगा।
तो इसके बेसिक कंसेप्ट में यही चीजें थी। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन तो क्वेश्चन है भाई, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुए हैं, तो इसे अच्छे से समझ लें। ए बी सी डी एक आयत है, ए सी तीस सेंटीमीटर है, वह ए बी चौबीस सेंटीमीटर है, तो आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करें भाई। ये इस प्रकार से है भाई ए बी सी डी, ठीक है, और ये ए सी इसका क्या हो गया, diagonal हो गया, विकर्ण हो गया। ए सी इन्होंने तीस सेंटीमीटर दे रखा है, जो ए बी है वो चौबीस सेंटीमीटर दे रखा है। तो हमें इस आयत का क्षेत्रफल निकालना है। क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें इस वाली भुजा का पता होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप इस ट्रायंगल को देखें ए बी सी को, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल है क्योंकि आयत के सभी कोण नब्बे डिग्री के होते हैं। ये तीस है, ये चौबीस है, तो ये कितना आएगा भाई? मैंने राइट एंगल ट्रायंगल स्पेशल एक पूरी वीडियो राइट एंगल ट्रायंगल पर बना रखी है, जहां पर मैंने आपको ट्रिपलेट के बारे में समझाया था। तो जिस बच्चे ने वो नहीं देखी तो पहले वो जरूर देख लेना। तो जैसे तीन चार पांच का ट्रिपलेट होता है भाई, अगर मैं इसको छह से गुणा कर लेता हूं तो छह पंजे तीस हो गया, ये छह चौके चौबीस हो जाएगा, तो ये वाला कितना आ जाएगा, छह तीय अठारह। ये एक ट्रिपलेट होता है, ट्रिपलेट यानी कि ऐसी संख-, तीन संख्याएं जो राइट एंगल ट्रायंगल बनाती है। तो इसका जो मल्टीपल होगा वो भी राइट एंगल ट्रायंगल बनाएगा। तो आपको ट्रिपलेट अच्छे से याद होने चाहिए, नहीं तो आपको क्या करना पड़ेगा भाई, बीसी निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, तीस का स्क्वायर माइनस के चौबीस का स्क्वायर, और फिर यहाँ से स्क्वायर हटाओगे तो, तो इसका रूट ये सोल्व करना पड़ेगा। उसके बजाय अगर आपको ट्रिपलेट याद है तो मेरे को पता है ये तीन चार पाँच का छः गुणा करके लिखा है, ये तीस है ये चौबीस है, तो छः तीन ये क्या इतना आ जाएगा, अठारह आ जाएगा। तो मुझे कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Area मेरे से पूछा है, Area क्या होता है, लंबाई गुणा में चौड़ाई। लंबाई चौबीस है, चौड़ाई अपनी अठारह आई है, तो दोनों ही गुणा कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। अठारह चौके बहत्तर, सात, अठारह दूनी छत्तीस और सात कितना हो जाएगा अभी, तिरतालीस। तो आयत का क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, चार सौ बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ट्रिपलेट की नॉलेज आपको होना जरूरी है। जिन बच्चों ने राइट एंगल ट्रायंगल वाली वीडियो नहीं देखी वो उसे जरूर देख ले। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, किसी आयत की लंबाई व चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात एक है और उसके विकर्ण की लंबाई दस सेंटीमीटर है, तो आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करें भाई। ये कोई आयत है भाई, ठीक है, नाम देना चाहें तो ए बी सी डी दे सकते हैं। अगर इसकी लंबाई तीन है तो चौड़ाई कितनी है, एक है। जब भी Area का कोई क्वेश्चन कर रहे हो तो अनुपात दे रखा तो उसके साथ x जरूर लगा लें भाई, यानी कि लंबाई तीन एक्स है तो चौड़ाई उसकी एक एक्स है, ठीक है। और उसका जो विकर्ण है उसकी लंबाई कितनी दे रखी है भाई, दस सेंटीमीटर दे रखी है।
ठीक है, अब हमें निकालना है आयत का क्षेत्रफल। तो पहले हमें इस x की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो विकर्ण क्या होता है भाई? विकर्ण होता है लंबाई का स्क्वायर, यानी कि तीन एक्स का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नाइन एक्स स्क्वायर, प्लस में चौड़ाई का स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर, और उसका रूट, ये किसके बराबर होता है, विकर्ण। और विकर्ण कितना दे रखा है, दस, तो ये कितना गया दस, नौ और एक कितना हो जाएगा दस रूट एक्स स्क्वायर का रूट हो जाएगा। ठीक है, अब स्क्वायर से इसका रूट हट जाएगा तो कितना आ जाएगा, रूट दस एक्स। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दस बटे में रूट दस। दस को क्या लिख सकता हूं मैं, रूट दस गुणा में रूट दस, तो एक से तो ये कट जाएगा, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, रूट दस आ जाएगी। तो यानी कि उसकी लंबाई कितनी होगी, तीन रूट दस, और चौड़ाई कितनी होगी, रूट दस। ठीक है, Area निकालना तो लंबाई गुणा चौड़ाई, लंबाई कितनी है तीन रूट दस गुणा में चौड़ाई कितनी है रूट दस, तो रूट दस और रूट दस क्या हो जाएगा, रूट दस का स्क्वायर, और स्क्वायर से इसका रूट हट जाएगा तो यानी कि तीन गुणा में दस, तो आयत का क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पीछे cpo में आया है, वैसे आया ये cgl में भी है, सिर्फ डाटा चेंज कर कर। ठीक है, तो cgl, chsl या mts, ssc में कहीं पे भी कोई क्वेश्चन आया है तो वो आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अब haryana cet में भी एडवांस मैथ को मेंशन किया है तो उन बच्चों के लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसे अच्छे से समझें। दिए गए आयत ABCD में AE बराबर है टू ई एफ बराबर है थ्री एफ बी, तो ABCD के क्षेत्रफल व त्रिभुज CEF के क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करें। ABCD एक आयत है, ठीक है, जिसके अंदर AE बराबर है टू ई एफ बराबर है थ्री एफ बी। तो पहले तो हमें इनका रेशियो निकालना पड़ेगा भी, AE बराबर दे रखा है टू ई एफ बराबर दे रखा है थ्री एफ बी। ठीक है, अब मैंने आप लोगों को रेशियो वाले चैप्टर में बताया था कि डायरेक्ट इसका रेशियो कैसे निकाला जाता है, तो जिन बच्चों ने वो चैप्टर नहीं समझा, भाई रेशियो निकालना नहीं आता, तो वो रेशियो वाला चैप्टर भी जरूर देख लेना। इसमें क्या होता है कि जिसका रेशियो निकालना आता है उसको छोड़ के बाकी दो के कोफिशिएंट को आपस में गुणा करके लिख दो, यानी कि ये कितना हो जाएगा, हमें किसका रेशियो निकालना है, A E ratio E F ratio F B, ये रेशियो हमें फाइंड करना है। तो ए ई के नीचे क्या लिखना है, ए ई को छुपा के बाकी दो का कोफिशिएंट की गुणा, यानी तीन दूनी छः, ई एफ के लिए ई एफ को छुपा लेंगे तो तीन एकम तीन, और एफ बी के लिए एफ बी को छुपा लेंगे तो दो एकम दो। जिसके आगे कुछ नहीं लिखा होता उसके आगे एक होता है, ठीक है। तो टोटल कितना हो गया, छह तीन नौ और दो ग्यारह, यानी अगर ये टोटल लेंथ ग्यारह है तो ए ई कितना है, छह है, ई एफ कितना है, तीन है, और जो एफ बी है वो कितना है, दो है। और ये वाली भुजा आप कुछ भी मान सकते हैं, ये इसकी चौड़ाई है तो मैंने इसको बी मान लिया, ठीक है। अब देखो अगर मैं आयत का ए बी सी डी जो आयत है उसका क्षेत्रफल निकाल लूं, ठीक है, वो कितना होगा भाई, लंबाई गुणा चौड़ाई, लंबाई हमने कितनी माने ग्यारह, ग्यारह गुणा में चौड़ाई कितनी है बी, ठीक है, तो बी आ जाएगा। और त्रिभुज सी ई एफ का निकालने भाई एरिया, तो वो कितना हो जाएगा भाई, वो कितना होता है एक बटा दो गुणा में आधार गुणा में ऊंचाई, आधार कितना है इसका टोटल ग्यारह है तो इसका कितना है तीन है, गुणा में ऊंचाई तो इसकी भी यही बनेगी भाई यहां से लेके यहां तक की, ठीक है, तो यह कितनी है बी है, तो बी से बी कट जाएगा, ये कितना तीन बटे दो, दो पलट के कहाँ चले जाएगा ऊपर चला जाएगा, यानी कि ग्यारह दूनी बाईस बटे तीन रेशियो आ जाएगा अपना। तो कौन से वाला ऑप्शन ठीक होगा, तीसरे वाला ऑप्शन अपना क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है भाई, ये नहीं दिया तो आप कोई भी साइड बी मान लो, इसको कुछ भी मान लेते कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि लास्ट में इसको आपस में कट ही जाना, ये छह नहीं ये बी है भाई, ठीक है, और बी से बी कट जाता है। तो जो आयत ए बी सी डी और जो त्रिभुज सी ई एफ के क्षेत्रफल का अनुपात कितना आया बाईस रेशियो तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो देखें इसे। एक हाथी जिसकी लंबाई चार मीटर है, एक आयताकार पिंजरे तीस क्रॉस सोलह, यानी कि उसके यानी कि ये उसकी लेंथ दे रखे है भाई, लंबाई और चौड़ाई तीस इंटू में सोलह के एक कोने से विकर्ण के दूसरे कोने तक चलता है। यदि हाथी पंद्रह सेकंड में विकर्ण पर चलते हुए दूसरे कोने पर पहुंच जाता है तो हाथी की चाल ज्ञात करें। यानी कि ये एक आयताकार पिंजरा है भाई आप लोगों का, हाथी है जो चार मीटर का है और यहाँ पर खड़ा है, ठीक है, यानी कि ये लंबाई हाथी की जो यहाँ से यहाँ तक के ये चार मीटर है, और ये विकर्ण पर चलते हुए दूसरे कोने पर पहुंचता है पंद्रह सेकंड में। जो ये पिंजरा है इसके अपने को दे रखे है भाई, लंबाई है तीस मीटर और चौड़ाई है सोलह मीटर, तो कर्ण कितना आ जाएगा भाई? अगर आप लोगों को ट्रिपलेट अच्छे से याद है जो मैंने बताए थे आपको राइट एंगल ट्रायंगल वाले वीडियो में, जिसने नहीं देखा वो देख लेना भाई। तो कितना आ जाएगा भाई, ये किसका है आठ पंद्रह और सत्रह एक ट्रिपलेट होता है, ये उसको सिर्फ डबल करके लिख रखा है भाई सोलह तीस, तो ये वाला कितना आ जाएगा? चौंतीस, यानी कि diagonal कितना आ जाएगा? चौंतीस मीटर का आ जाएगा। ठीक है, अब हमें पता करना है कि हाथी ने टोटल कितनी दूरी चली। हाथी यहाँ से गया भाई और यहाँ पर आकर वो खड़ा हो जाएगा, पहुंच गया भाई दूसरे कोने पर। चार मीटर का तो वो खुद है। टोटल लेंथ ये यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी थी? चौंतीस मीटर थी ना। चार मीटर का वो खुद है तो ये लेंथ थोड़े ना कवर करेगा, तो टोटल लेंथ उसने कवर कितनी करनी? तीस मीटर। सिर्फ यही लॉजिक था इस क्वेश्चन में, और क्वेश्चन में ज्यादा कुछ है नहीं। तो चाल निकालनी है अभी अपने को। तो चाल क्या होती है भाई? दूरी बटे में समय। वैसे टाइम एंड स्पीड का पूरा चैप्टर विद पीडीएफ मैंने चैनल पर डाल रखा है, जिसने नहीं देखा उसे भी देख लेना भाई। दूरी बटे में समय। दूरी कितनी चली है? तीस मीटर। समय कितना लिया है? पंद्रह सेकंड। तो मीटर पर सेकंड में चाल आ जाएगी पंद्रह दूनी तीस। ये चाल कितनी आ गई? दो मीटर पर सेकंड आ गई भाई। तो ऑप्शन कौन सा ठीक हो जाएगा अपना? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, किसी आयत के विकर्ण व लंबाई का अनुपात सैंतीस अनुपात पैंतीस है और आयत का क्षेत्रफल सोलह सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो आयत की चौड़ाई ज्ञात करें भाई। ये कोई आयत है, बनाने की जरूरत नहीं होती भाई, आप लोग वैसे भी इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। ए बी सी डी, ठीक है। इसके विकर्ण और लंबाई का अनुपात पैंतीस, सैंतीस अनुपात पैंतीस है, यानी विकर्ण सैंतीस है तो उसकी लंबाई कितनी है? पैंतीस है। तो ट्रिपलेट याद होना चाहिए आप लोगों को। तो उसकी चौड़ाई कितनी आ जाएगी भाई? बारह। बारह पैंतीस सैंतीस का क्या बनता है? एक ट्रिपलेट बनता है। अब हमें Area निकालना है तो इनके साथ हम एक्स लगा लेते हैं भाई। तो अब अगर हमें आयत का Area निकालना तो वो कितना हो जाएगा? लंबाई गुणा चौड़ाई, यानी पैंतीस एक्स गुणा में बारह एक्स, और इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है अभी अपने को? सोलह सौ अस्सी दे रखी है। ठीक है, अब आप लोग इसे कैलकुलेट कर लें भाई, गुणाई कर ले। ये तो कितना हो जाएगा? एक्स स्क्वायर हो जाएगा। बारह पंजे साठ, ऐसा लगे छः, बारह तीन छत्तीस और छः कितना हो गया? बयालीस। चार सौ बीस एक्स स्क्वायर बराबर कितना है? सोलह सौ अस्सी के। जीरो से जीरो कट जाएगा और ये इस पे कितने पे कट जाएगा भाई? चार पे कट जाएगा। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई? चार आ जाएगी। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? चार का रूट यानी कि दो आ जाएगी। हमें निकालनी है आयत की चौड़ाई। आयत की चौड़ाई कितनी थी? बारह एक्स, और एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? दो। तो चौड़ाई कितनी आ जाएगी? बारह दूनी चौबीस सेंटीमीटर।
ये आप लोगों का आंसर हो जाएगा। अगर विकर्ण पूछा होता तो सैंतीस गुणा दो चौहत्तर सेंटीमीटर हो जाता, लंबाई पूछी होती तो पैंतीस गुणा दो सत्तर सेंटीमीटर हो जाता। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। नेक्स्ट एक कंसेप्ट बनता है भाई रास्ते वाला, कि रास्ता बाहर से रास्ता बनाया गया है किसी वर्ग या किसी आयत के, या अंदर से रास्ता बनाया गया है, जो हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तब तक जो भी नए बच्चे चैनल पर आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पीछे वाली वीडियो जरूर देख लें। जय हिंद।